Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज हम बनाएंगे चाट की recipe. आप एक बार मेरे तरीके से बताए हुए चाट को बनाकर देखिए, आप बाज़ार की चाट बिल्कुल ही भूल जाएंगे, इतनी स्वादिष्ट बनेगी। और फ्रेंड्स देखिए, इसमें ज़्यादा खर्च भी नहीं है। तो फटाफट recipe को हम शुरू करते हैं और मैं आपको दिखाती हूँ कि कैसे बनेगी ये। तो पहले आपको ले लेना है एक कुकर, उसमें देखिए यहाँ पर मैंने लिया है मटर। मैंने यहाँ 500 ग्राम मटर लिया है। तो आपको करना क्या है कि मटर को आपको 12 से 13 घंटे पानी में भिगो कर रखना है। उसके बाद देखिए ऐसे फूल जाएगी मटर। तो अब इसे कुकर में डाल देना है। कुकर में डालने के बाद यहाँ पर हम आलू डालेंगे। तो फ्रेंड्स, आलू डालने से क्या होता है कि जो हमने तो समोसा बनाया नहीं है, तो समोसे के अंदर का जो मसाला रहता है उसके टेस्ट जैसा आता है। यहाँ पर आप आलू कम या ज़्यादा अपने हिसाब से रख सकते हैं और मटर भी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हैं। यहाँ पर ऐड कर देंगे आधा छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटे चम्मच नमक और जितना हमने मटर लिया है उसका डबल पानी ऐड करना है। प्रेशर कुकर का ढक्कन बंद करके हमें लो फ्लेम पर चार से पाँच सीटी हमें इसे उबालना है। और इसके बाद देखिए आपको एक कढ़ाई ले लेनी है, उसमें हमें सरसों का तेल डालना है। उसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पर आधा छोटे चम्मच जीरा। इसके चटक जाने के बाद हम डाल देंगे यहाँ पर एक तेज़ पत्ता, या तो आप खड़ा डाल दें या फिर तोड़ कर डाल दें। और यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ के दो प्याज लिए हैं जिसे मैंने लंबे काट लिया है। और बस आपको करना नहीं है कुछ, बस इसे हल्का सा हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है प्याज को। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से हो जाएगी। तो अब इसके बाद हम ऐड कर देंगे यहाँ पर टमाटर। तो फ्रेंड्स, इस चाट में हमें टमाटर को थोड़ा सा ज़्यादा ऐड करना है, तो मतलब हमें छोला बनाना है तो इसमें हमें टमाटर ज़्यादा ऐड करना है। मैंने यहाँ पर टमाटर ऐड किया है तीन से चार। तो आप इसे बारीक भी काट सकते हैं और लंबे लंबे जैसे मैंने काटा है। और टमाटर को जल्दी से गलने के लिए हम यहाँ पर नमक ऐड कर देंगे। तो हमने सब्जी के लिए सारा नमक यहीं ऐड कर दिया। और हाँ फ्रेंड्स, आप ध्यान रखिएगा कि हमने पहले से भी कुकर में नमक ऐड किया था, तो उसी हिसाब से आप नमक ऐड करें स्वाद अनुसार। तो जब तक हमारी मसाला तैयार हो रही है तब तक देखिए हम यहाँ पर दूसरा मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर जीरा, काली मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट ले लिया है। और यहाँ पर हम ऐड कर देंगे यहाँ पर सूखे मसाले। तो एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, यहाँ एक छोटे चम्मच मीट मसाला पाउडर। और बस इतने सारे मसाले होने के बाद देखिए यहाँ पर टमाटर बिल्कुल अच्छे तरीके से गल चुके हैं। तो यहाँ पर अब हम ऐड कर देंगे जो हमने अभी मसाला तैयार किया है उसे। तो फिर देखिए मैंने यहाँ पर सारे मसाले को यहाँ पर पीसा था, जीरा, काली मिर्च, लहसुन और अदरक। आप चाहें तो यहाँ पर जीरा और काली मिर्च दोनों का पाउडर भी ले सकते हैं। और देखिए आपको दो से तीन मिनट के लिए इसे भूनना है मसाले को डालने के बाद।
और इसके बाद देखिए आलू को आपको क्या करना है कि हल्का सा क्रश कर देना है। ये देखिए बिल्कुल रफली हाथों से चॉप कर लेना है। इसके बाद आपको बस दो से तीन मिनट के लिए मसाले को आलू के साथ भून लेना है। और ये देखिए जब कढ़ाई के तले में इस तरीके से हल्की हल्की जब चिपकने लगे तो आप समझ जाइए कि हमारा मसाला जो भून गया है इससे ज़्यादा नहीं भूनेगा। इससे ज़्यादा अगर आपने भूना तो क्या होगा कि वो मसाला जल जाएगा। और देखिए जो हमने मटर उबाल कर रखा था इसे भी हम ऐड कर देंगे। तो फ्रेंड्स ये देखिए, और ऐड करने के बाद यहाँ पर आपको पानी ऐड कर देना है। तो देखिए फ्रेंड्स जब हम यहाँ पर चाट बना रहे हैं तो हमें इसमें पानी ज़्यादा ऐड करना है। पानी अच्छे से ऐड करने के बाद हम इसमें डाल देंगे कुछ गरम मसाले। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक चौथाई छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर ले लिया है। इसे ऊपर से डालना है और बस इसे अच्छे से मिला लें। इसमें हम डाल देंगे ऊपर से धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती से फ्रेंड टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और लास्ट में हम डाल देंगे कसूरी मेथी। अगर आपके पास हो तो आप डालें, अगर ना हो तो इसे स्किप कर दें। इसे क्रश करके कसूरी मेथी हम डाल देंगे ऊपर से। और बस अब हम इसमें कुछ भी नहीं डालेंगे। और अब हम इसे ढक्कन ढककर हम इसमें उबाल आने देंगे। तो मतलब हमें इसे पाँच से छः मिनट के लिए हाई फ्लेम पर पका लेना है। आप चाहें तो इसे ढक्कन से ढक दें या फिर ऐसे ही छोड़ दें और पाँच से छः मिनट के लिए इसमें उबाल आने दें। बिल्कुल अच्छे तरीके से जब पक जाएगी तो हमारा छोला बनकर तैयार हो जाएगा। ये देखिए तो फ्रेंड्स जब हम ये चाट बना रहे हैं तो सारा खेल तो छोला का ही है, तो छोला बहुत ही अच्छी बननी चाहिए। और जिस तरीके से मैंने बताया है आप बिल्कुल उसी तरीके से बनाएं, एकदम बढ़िया बनकर तैयार होगी। और ये देखिए आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया हमारी छोला बनकर तैयार हुई है, बिल्कुल जैसे मार्केट में रहती है बिल्कुल वैसे ही। तो अब हम नेक्स्ट स्टेप देख लेते हैं। तो देखिए यहाँ तो हमने समोसा बनाया नहीं है, तो हमें समोसे की जगह पर हमें क्या ऐड करना है। देखिए आपको यहाँ पर मैदे का आटा गूँथ लेना है बिल्कुल कड़क, और उसमें आपको अजवाइन और कलौंजी डाल लेना है और हल्का सा नमक ऐड करके आटा गूँथ लेना है कड़ा। और उसके बाद देखिए बिल्कुल जैसे आपने रोटी बेलना है बिल्कुल वैसे ही आपको बेल लेना है। उसके बाद यहाँ पर देखिए एक कोई भी आप ग्लास ले लें या फिर कुछ भी ढक्कन हो, उससे आप पूड़ी के शेप में ऐसे कट कर लें। और ये देखिए हमारा जो फोक वाला चम्मच है उससे आपको क्या करना है कि इसमें होल कर लेना है। इससे क्या होगा कि पूड़ी हमारी फूलेगी नहीं। और हाँ फ्रेंड्स, पूड़ी को हमें फुलाना भी नहीं है, इसीलिए मैंने ये ट्रिक अपनाया है। तो बिल्कुल आप इसी तरीके से करें। तो हमें इसके पापड़ी बनानी है, बिल्कुल समोसे वाली फीलिंग आएगी, आपको बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि इसमें समोसे की कमी है। तो बिल्कुल इसी तरीके से आपको बनाना है। ये देखिए, या तो आप चाहें तो छोटी-छोटी लोई कर कर डायरेक्ट पूरी भी बेल सकते हैं और इसमें ऐसे होल कर सकते हैं, या फिर बड़ी रोटी बेलकर उसमें छोटे-छोटे कट लगाकर देखिए इस तरीके से आप बना सकते हैं।
इसी तरीके से आपको तैयार कर लेना है और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर आपको इसे तीन से चार मिनट लगेंगे कढ़ाई में तलने में। तो बिल्कुल कड़क होनी चाहिए ये हमारी पूड़ी। ये देखिए, तो बिल्कुल आपको ऐसे ही बनाकर तैयार कर लेना है फ्रेंड्स, जैसे मैंने आपको बताया। ये देखिए, तो देखिए बिल्कुल ही हमारी कड़क बनी है, बिल्कुल इसी तरीके से आपको बनानी है ये पापड़ी को। तो चलिए अब फटाफट हम चाट की तैयारी कर लेते हैं। यहाँ पर ले लिया है मैंने टमाटर, प्याज, हरी मिर्च और धनिया पत्ती, जिसे मैंने बारीक काटा है। और यहाँ पर मैंने सूखा धनिया, जिसे मैंने तवे पर भून कर इसे पाउडर तैयार कर लिया है। और जीरा को भी मैंने उसी तरीके से भून कर पाउडर तैयार कर लिया है। यहाँ पर चाट मसाला पाउडर लेंगे और यहाँ पर काला नमक लेंगे। तो बस, और ये देखिए यहाँ पर हमें सेव लेना है, मार्केट में बहुत ही इजी अवेलेबल होती है। और यहाँ पर हमें इमली का पानी लेना है। तो बस फ्रेंड्स, चाट की सारी सामग्री तैयार है। तो चलिए चाट हम फटाफट रेडी करते हैं। यहाँ पर छोला आपको ले लेना है और बस यहाँ पर जो हमने पूड़ी बनाई थी समोसे वाली, इसको बिल्कुल हल्के हाथों से क्रश कर लेना है और डाल देना है, इसके ऊपर बिछा देना है इस तरीके से। अब डाल देना है कच्चा प्याज ऊपर से, टमाटर बारीक कटी हुई, और यहाँ पर हरी मिर्च डाल देना है, धनिया पत्ती डाल देना है। और जो हमने सारे सूखे मसाले जो हमने तैयार किए थे उसे आपको थोड़ा-थोड़ा ऊपर से छिड़क देना है। देखिए बिल्कुल इस तरीके से। तो यहाँ पर धनिया पाउडर मैंने डाला और यहाँ पर जीरा पाउडर हम डालेंगे। ये देखिए यहाँ पर हम चाट मसाला पाउडर डाल देंगे। अब यहाँ पर जाएगा काला नमक। तो फ्रेंड्स काला नमक ऊपर से ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया टेस्ट देती है। और यहाँ डाल देंगे हम इमली का पानी, एक चम्मच इमली का पानी। अगर आप खट्टा ज़्यादा पसंद करते हो तो थोड़ा सा इमली का पानी बढ़ा लें। और यहाँ पर हम सेव डाल देंगे, ये देखिए, जिसे हम भुजिया भी कहते हैं। और ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी बढ़िया हमारी चाट बनकर तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स बिल्कुल ही अच्छी, स्वादिष्ट और मार्केट से तो बहुत ही बढ़िया। अगर आपने इस तरीके से एक बार बनाकर ट्राई किया तो मैं सही बता रही हूँ, आप मार्केट का चाट भूल जाएंगे। और इसमें कोई भी मिलावट नहीं है। और कितनी बढ़िया देखिए हमारी चाट बनकर तैयार हुई है। आप देखकर ही अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बढ़िया हमारी चाट बनकर तैयार हुई है। तो बिल्कुल मुंह में पानी ला देने वाली चाट फ्रेंड्स, आप ज़रूर इसे बनाकर ट्राई करिएगा। और अभी तो दिवाली आने वाली है, तो इस दिवाली में आप ज़रूर इस चाट को बनाकर खाइएगा। आप बनाएं, खाएं और अपने फैमिली को भी खिलाएं। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, मेरे बताने का तरीका अच्छा लगा हो, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।